Hello friends, welcome back to our YouTube channel. आज के इस वीडियो में आगे के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। पूरा वीडियो देखिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो मैं आपको बता दूं, ये वीडियो chemistry के क्वेश्चंस का रहेगा जिसमें विस्तार भी बताया जाएगा। ठीक है, तो पूरा क्वेश्चन देखिए और जो भी आपके सजेशन है, कोई भी क्वेरी है तो वो ज़रूर बताइएगा। पहला क्वेश्चन है, नाइट्रिक अम्ल को इसके तनु विलयन से निम्नलिखित विधि से प्राप्त किया जा सकता है। तो जो नाइट्रिक एसिड होता है इसके डाइल्यूट सॉल्यूशन से कौन सी मेथड के द्वारा प्राप्त किया जा सकता है? तो ए ऑप्शन है बाष्पीकरण, बी ऑप्शन है आसवन, सी ऑप्शन है हिमीकरण, डी ऑप्शन है मैग्नीशियम नाइट्रेट के निर्जलीकरण द्वारा। तो इसका डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो मैग्नीशियम के नाइट्रेट के निर्जलीकरण द्वारा जो नाइट्रिक एसिड होता है इसके डाइल्यूट विलयन को या डाइल्यूट सॉल्यूशन को प्राप्त किया जा सकता है। अगला क्वेश्चन है, नब्बे ग्राम सॉरी नब्बे किलोग्राम पानी से प्राप्त की जा सकने वाली ऑक्सीजन की मात्रा कितनी होती है? ए ऑप्शन है तीस किलोग्राम, बी ऑप्शन है नब्बे किलोग्राम, सी ऑप्शन है पैंतालीस किलोग्राम, डी ऑप्शन है अस्सी किलोग्राम। तो इसका डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, अस्सी किलोग्राम ऑक्सीजन की मात्रा प्राप्त होती है। अगर नब्बे किलोग्राम पानी है तो इससे अस्सी किलोग्राम की आपको ऑक्सीजन की मात्रा प्राप्त होगी। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन द्रव स्नेही कोलाइड है? ए ऑप्शन है दूध, बी ऑप्शन है गोंद, सी ऑप्शन है कोहरा, डी ऑप्शन है रक्त। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा गोंद। जो गोंद होता है वो द्रव स्नेही कोलाइड होता है। गोंद एक द्रव स्नेही कोलाइड है। परिक्षेपण माध्यम और परिक्षेपण प्रावस्था के बीच अन्योन्य क्रिया के आधार पर कोलाइड के दो वर्ग होते हैं। पहला जो वर्ग होता है वो होता है लियोफिलिक कोलाइड्स या द्रव स्नेही कोलाइड्स। वैसा कोलाइड जिसमें परिक्षेपित परावस्था में परिक्षेपित माध्यम के प्रति आकर्षण होता है। यह कोलाइड काफ़ी स्थायी होता है जो विलायक से प्रबल स्नेह के कारण होता है, जैसे कि जिलेटिन, गोंद, स्टार्च आदि। ठीक है, अगला जो कोलाइड होता है वो होता है लायोफोबिक कोलाइड्स। वैसा कोलाइड जिसमें परीक्षण माध्यम के लिए परिक्षेपित प्रावस्था को बहुत कम आकर्षण होता है, द्रव विरोधी कोलाइड्स होता है। ये कोलाइड अधिक स्थायी नहीं होते हैं, इनका अणुभार उच्च होता है, जैसे gold sol, arsenic sulphide sol, ferric oxide, hydroxide इत्यादि। अगला क्वेश्चन है, सोडा वाटर क्या है? ए ऑप्शन है एक निलंबन, बी ऑप्शन है एक परिक्षेपण, सी ऑप्शन है एक कोलॉइड, डी ऑप्शन है एक विलयन।
तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा D option. Soda water gas द्रव का द्रव विलयन का उदाहरण है। पारे का सोडियम के साथ अमलगम द्रव ठोस विलयन का उदाहरण होता है। यह विलयन जिसमें दिए गए ताप एवं दाब और अधिक विलय नहीं घोला जा सके संतृप्त विलयन कहलाता है। आयोडीन और अल्कोहल का विलयन टिंचर आयोडीन के नाम से जाना जाता है। ये जो विस्तार आपको बताया जा रहा है, जो व्याख्यान आपको बताया जा रहा है, ये अन्य क्वेश्चन के आधार पर भी पूछा जा सकता है, तो आपको इस तरह से नोट डाउन कर लेना है या फिर आप वीडियो पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, आप अपने नोट्स में ऐड ऑन कर लीजिएगा। आयोडीन और अल्कोहल का जो सोल्यूशन होता है वो टिंचर आयोडीन के नाम से जाना जाता है। जल में एथिल अल्कोहल विलय जलीय विलयन का उदाहरण होता है। ठीक है, क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जल में एथिल अल्कोहल का विलय किसका उदाहरण है, तो ये जलीय विलयन का उदाहरण है। अगला क्वेश्चन है, लोहे की कीलें नीले कॉपर सल्फेट विलयन में डुबोई जाती हैं, कुछ समय बाद लोहे की कीलें के साथ क्या होता है? तो ए ऑप्शन है घुल जाती है, नीला रंग विरंजित होता है। बी ऑप्शन है घुल जाती है लेकिन नीला रंग विरंजित नहीं होता है। सी ऑप्शन है नहीं घुलती और नीला रंग विरंजित नहीं होता है। डी ऑप्शन है नहीं घुलती हैं और तांबे की लाल भूरी सतह कीलों पर जम जाती है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? लोहे की कीलें नीले कॉपर सल्फेट में डुबोई जाती हैं तो कुछ समय बाद लोहे की कीलें नहीं घुलती हैं और तांबे की लाल भूरी सतह पर कीलों पर जम जाती हैं। ठीक है, तो इसका जो डी ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, इसका जो करेक्ट कौन सा ऑप्शन हो जाएगा वो डी ऑप्शन हो जाएगा। ये जो कीलें हैं वो नहीं घिलती हैं, घुलती हैं और तांबे की लाल भूरी सतह जम जाती है। अगला कोई इसके आगे की बात करें तो लोहा की क्रियाशीलता कॉपर से अधिक होती है, इसलिए ये कॉपर सल्फेट विलयन से कॉपर को विस्थापित कर देता है। कॉपर सल्फेट का रंग नीला होता है, जबकि आयरन सल्फेट का जो है ठोसों को द्रवों में विलेयता पर दाब का कई सार्थक प्रभाव होता है, लेकिन दाब बढ़ने में गैस की द्रव में विलेयता बढ़ जाती है। पदार्थ का आणविक द्रव्यमान बढ़ने के साथ विलेयता घटती है। द्रव विरागी कोलाइड को अनु-, अनुत्क्रमणीय साल भी कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, जैविकी में जल में विलय पदार्थों को क्या कहा जाता है? ए ऑप्शन है जलरागी, बी ऑप्शन है द्रव बल गतिकीय, सी ऑप्शन है द्रव गतिकीय, डी ऑप्शन है जल विरागी जल विरोधी। तो इसका जो सही आंसर होगा वो क्या हो जाएगा?
तो इसका ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, जलरागी। जैविकी में जल में विलेय पदार्थों को जलरागी कहा जाता है। ये विलायक को स्नेह करने वाले कोलॉइड हैं। ये गोंद, जिलेटिन, स्टार्च, रबड़ आदि पदार्थों को उचित विलायक में मिलाने पर सीधे ही प्राप्त होते हैं। ये सॉल स्थायी होते हैं। इन्हें उत्क्रमणीय सॉल भी कहते हैं, जैसे स्टार्च का सॉल। अगला क्वेश्चन है, परखनलियों में रखे गए एच टू ओ और जलीय एन ए ओ एच विलयनों में किसकी सहायता से अंतर बताया जा सकता है? ए ऑप्शन है लाल लिटमस, बी ऑप्शन है नीला लिटमस, सी ऑप्शन है N A two C O three, D option है एच सी एल। तो इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ए ऑप्शन, लाल लिटमस। परखनलियों में रखे गए एच टू ओ और जलीय एन ए ओ एच विलयनों में किसकी सहायता से अंतर बताया जा सकता है? तो लाल लिटमस की सहायता से अंतर बताया जा सकता है। परखनलियों में रखे गए एच टू ओ और जलीय एन ए ओ एच विलयनों में लाल लिटमस पत्र की सहायता से अंतर बताया जा सकता है। N A O H caustic soda प्रबल क्षारक है। क्षारक लाल लिटमस पत्र को नीला कर देता है, अम्ल नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है। लाल लिटमस पत्र द्वारा यह आसानी से पता चल जाएगा कि एन ए ओ एच क्षारक है। शुद्ध जल उदासीन विलयन होता है जिसका लाल या नीले लिटमस पत्र पर कोई प्रभाव नहीं होता। इसका पीएच मान शून्य होता है। एसिड शब्द की उत्पत्ति लैटिन शब्द एसिडस से हुई है, जिसका अर्थ होता है खट्टा। वह पदार्थ जो एक या एक से अधिक विस्थापन शील हाइड्रोजन परमाणु रखता हो और उनके जलीय विलयन नीले लिटमस को लाल तथा मेथिल ऑरेंज को लाल करते हों तो वह अम्ल है। एच सी एल पेट में भोजन को पचाने का कार्य करती है। N A two C O three ten H two O धोने का सोडा का रासायनिक सूत्र होता है। धावन सोडा का रासायनिक सूत्र क्या होता है? N A two C O three ten H two O. ठीक है, एच सी एल का क्या कर, क्या कार्य करती है? तो भोजन को पचाने में एच सी एल का कार्य होता है। तो ये थे आज के कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस। आशा करते हैं आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। कुछ कमी लगी होगी, कुछ सजेशन होंगे, क्वेरी होगी तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और कमेंट सेक्शन में बताने के साथ साथ वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो वॉच करने के लिए।